हेलो बच्चों, welcome to our channel KV360। ये है class 2nd का cycletest 1 और सब्जेक्ट है हमारा maths. तो इसको आज हम सॉल्व करेंगे इस क्वेश्चन पेपर को। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है write the number name of the following name. यहाँ पर कुछ नेम दिए गए हैं नंबर्स के, उसका हमें क्या करना है, यहाँ पर नंबर लिखना है। तो ये 11 है तो यहाँ पर हो जाएगा 11, 47, 47, 47, 47 हो जाता है। 39, 39, 39 हो गया। फिर नेक्स्ट है circle the largest number. Largest number क्या होता है, सबसे बड़ा नंबर। 23, 25, 72, 63, 11। तो यहाँ पे सबसे बड़ा नंबर क्या है, 72, तो इसको हमने सर्कल कर दिया। नेक्स्ट है सर्कल द स्मॉलेस्ट नंबर। तो नंबर्स हैं 34, 21, 11, 85, 96। तो इसमें सबसे छोटा या स्मॉलेस्ट नंबर बत-, बताना है हमें। तो इसमें सबसे छोटा है, स्मॉलेस्ट है 11, तो हमारा ये आंसर हमारा सही हो गया। नेक्स्ट देख लेते हैं, हमारा क्वेश्चन है identify and write each object that can roll और स्लाइड। तो यहाँ पर कुछ ऑब्जेक्ट्स दिए गए हैं, ये देख रहे हैं आपके पास, ये बैग है, कैंडल है, क्यूब है, बॉटल है, ये टोमेटो है। ये क्या है, कुछ इनमें से क्या करते हैं, रोल करते हैं, कुछ स्लाइड करते हैं। आपको लिखना है, जो रोल करते हैं उनके सामने नीचे रोल लिखना है, जो स्लाइड करेंगे उसके सामने नीचे रोल लिखना है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमारे पास है बैग। बैग क्या करेगा, बैग को आप पुश करेंगे तो क्या करेगा, ये, ये रोल तो करेगा नहीं, तो ये क्या करेगा, स्लाइड। तो यहाँ पर लिख देंगे स्लाइड, सिंपल है। कैंडल है, कैंडल को अभी तो ऐसे रखी है, अगर इसको नीचे लुढ़का देंगे तो क्या होगा, ये रोल करेगी, तो यहाँ पर हो जाएगा रोल। ये क्यूब है, क्यूब क्या करेगा हमारा, स्लाइड करेगा। बॉटल क्या करेगी, रोल करेगी। और टोमेटो हमारा क्या करेगा, रोल करेगा। तो ये हमारा क्वेश्चन हो गया जिसमें बैग स्लाइड करेगा, कैंडल रोल करेगी, ये क्यूब स्लाइड करेगा, बॉटल रोल करेगी, टोमेटो क्या करेगा, रोल करेगा। नेक्स्ट है फिल इन द ब्लैंक्स। यहाँ पर क्वेश्चन दिए हैं 1 2 3 4 5 क्वेश्चंस हैं, इसमें हमें इनको प्लस करके लिखना है, किसमें माइनस करना है, और यहाँ पर इसका आंसर लिखना है। तो इस क्या करना है, सबसे पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। 5 and 7 12, 12 plus 8, 12 plus 8 20, इस तरह से लिखना है। 5 and 9 14 plus 2, 14 plus 2 कितना होता है, 14 प्लस 2 होता है 16। फिर है 7 और 8, 7 और 8 कितने होते हैं, 15, 15 और 9 कितने हो गए, ये इस तरह से आपको ऐड करके लिखना है। 15 प्लस 9 हो जाएंगे 24, 24। 9 माइनस 4, 9 माइनस 4 क्या होंगे, 5। फिर है 25 माइनस 9, ये हो जाएगा हमारा सिक्सटीन। तो ये क्वेश्चन भी हो गया। फिर देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, write the number name of the following. अब क्या करना है, ये कुछ नंबर्स दिए हैं, इनके हमें क्या करना है, number name लिखना है। इससे पहले हमने क्या किया था, number name दिए थे, उनके नंबर लिखे थे फर्स्ट क्वेश्चन में। इसमें करना है इनके, इनके number name लिखना है। तो ये है सिक्सटी टू, तो सिक्सटी की स्पेलिंग क्या है, S I X T Y sixty, और फिर है टू। ये है thirty, T H I R T Y, और फिर है फोर, तो ये हो गया थर्टी फोर। नेक्स्ट है ninety five, N I N T ninety, F I V E five. इसमें थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, नाइन्टी की स्पेलिंग गलत लिख दी मैंने, N I N E T Y ninety और फिर फाइव, नाइन्टी फाइव हो गया। फिर क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है फिल इन द ब्लैंक्स। यहाँ पर क्या दिख रही है आपको, सीजर्स दिख रही हैं ये। अब आपको बताना है नीचे जो क्वेश्चन है उसका आंसर देना है। Pair of scissors, pair of scissors का मतलब क्या होता है, कोई भी जो दो ऑब्जेक्ट होते हैं उनको एक pair बोलते हैं। तो इनका क्या करना है हमें, पहले सबसे पहले इनको ग्रुप बना लेना है, टू का ग्रुप, टू का ग्रुप बनाना है। फिर अब कितने हमारे पास पेयर्स हो गए, one two three four, four हमारे पास पेयर्स हो गए। ये इसका pair बना नहीं तो ये इसको ऐसे रहने दें। pair का मतलब होता है कोई भी दो चीज़ें, मतलब दो चीज़ों को ग्रुप को क्या बोलते हैं हम, pair बोलते हैं। तो हमारे पास टोटल सीजर्स का pair कितना है, four, one two three four. तो ये क्वेश्चन हमारा हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है बैंगल्स। यहाँ पर pair नहीं पूछा है, क्या पूछा है, बैंगल्स। बैंगल्स मतलब टोटल बैंगल्स। यहाँ पर थ्री है, थ्री है, three, three three six plus three nine, तो टोटल हमारी बैंगल्स कितनी होंगे, नाइन। तो ये था हमारा sample paper cycle test first का maths, और आप लोगों को समझ में आ गया होगा। पढ़ते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.